हेलो फ्रेंट्स ओमेट क्राप्टिंग में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपको बाटर फिल्टर के लिए कवर बनाना बताऊंगी कैसे बनाते हैं दिखिए मैंने डिफ्रेंट कलर की बूली है सिक्स नंबर का क्रोश्या लिया है 3.5 mm का देखिए वाटर फिल्टर है प्योरिट प्योरिट के लिए मैं यह कवर बनाऊंगी सबसे पहले मैं यह बिलू कलर लोंगी देखिए बिलू कलर लेने के बाद इस तरह से में रिंग बनाऊंगी यह मैंने रिंग बना ले है जहीं देखे रिंग बनाने के बाद हिसमें ने थिरी की चेन बनाऊंगी वन टू और एक यterror यह फिरेशय की यह महत्म स्वडी डाला carry है बनाने के बार मैं डबल क्रोशिय डाल多गी इस तरह से मैंने यह double crochet डाल दी है फिर मैं two key chain बनाओंगी और double crochet डालूँगी one double crochet two double crochet फिर इससे मैं two key chain बनाओंगी और double crochet डालूँगी one double crochet यह तो डॉबल ग्रोशिय दिक इस तरह तो की चेन वह तो डॉबल ग्रोशिय देखिए यह होगे है फोर की चेन फिर से मैं टूकी चेन बनाऊंगी और टू डॉबल की रोशिय डालोंगी फिर टूकी चेन बनाऊंगी और देखिए मैं इसको आप जॉइन करते हुए यहां पर यहां पर जॉइन करना है कि मैंने इसको यहां पर जॉइन कर दिया है अब रिंकों में टाइट कर देती हूं और देखिए सिली पिस्टिच लेते हुए आगे को बढ़ाऊंगी इस तरह से देखिए दागा यहीं पर कट कर देती हूं इस तरह से मैंने सरकल बना लिया है अब देखिए मैं इसमें दूसरे कलर की बूर लगाती हूं तिन कलर लगाना है लाइट पिंक तो इस तरह से लगाना है तक यह सबसे पहले बन टू और यह थिरी यह मैंने थिरी की चेन डाल दी है अब थिरी की चेन देखिए और यह टू डबल करोशिया देखिए चेन को मिला कर हो गए है यह थिरी की डबल क्रोशिया फिर फिर वन चेन लेना है दों देखिए आगे डालना है यहां पर six डॉढल क्रोशिया तो डुडबल क्रोशिया और यह थिरिः डॉद्धवल क्रोशिया फिर फर उन और यह यह तो कि चेन बनाना है और फिर से 3 double crochet डालना है, 1 double crochet, 2 double crochet और यह 3 double crochet, देखें, total हो गए हैं यहां पर यह 6 double crochet, फिर वण चेल लेना है, और आगे डालना है यहां पर 3 double crochet, यह वन टू और यह थिरी फिर से पन की चेन बनाना है और यहां पर डालना है सिक्स डबल क्रोशिया वन टू थ्री फिर से टू की चेन और यहीं पर डालना है थ्री डबल क्रोशिया वन टू और यह थिरी ऑंटर हो गई है यहां पर यह गंड़ा सिक्स डबल क्रोशिया को पर वन से लेना है यह यहां पर डालना है थ्री डबल क्रोशिया वन टू और यह थिरी फिर वन चेन लेना है और यहां पर डालना है 6 डबल क्रोशिया बन तू और यह थिरी फिर से टूकी चेल और थिरी डबल क्रोशिया वन टू और यह थिरी बंचेल लेना है और यहां पर शिली पिस्टिच लेते हुए जॉइन करते ना है इस तरह से जॉइन करना है यह मैंने शिली पिस्टिच लेते हुए जॉइन कर दिया है अब सिली पिस्टिच लेते हुए आगे को बढ़ाना इस तरह से देखिए यह भी धागे को कट कर देना है अब इसमें मैं दूसरा कलर लगाऊंगी, इस तरह से मैं ये ट्राइंगल बना रही हूँ, ट्राइंगल, अब देखें मैं दूसरे कलर की बूर लगाती हूँ अब इसमें, आप जितने भी चाहें इसमें कलर लगा सकते हैं, एक कलर का भी आप बना सकते हैं, और टू कलर के भ और वान वन, टू, और यह थिरी, थिरी की चेंड और डबल कि रोशिय है वन, टू, फिर टू की चेंड और थिरी की डबल कि रोशिय है टू, और यह थिरी, टोटल हो गए हैं यहां पर यह थिरी की डबल कि रोशिय है फिर वनचे लेना है और यहाँ पर डालना है 3 टृबल गैजिया वनजे लेना है और यहाँ पर और भी डालना है 3 डबल क्रोशिया तू और ये थिरी फिर बंचे लेना है और यहाँ पर डालना है शिक्स डबल क्रोशिया तेकि जहाँ पर मैंने ये शिक्स डबल क्रोशिया डाले हैं बहाँ पर मैं शिक्स डबल क्रोशिया ही डालूँगी और बाकी जगे डालूँगी मैं थिरी थिरी डबल क्रोशिया अब यह सिक्स डबल क्रोशिय आ गए हैं तो मैं यहां पर सिक्स डबल क्रोशिय ही डालोंगे वन टू और यह थिरी थिरी हो गए हैं और फिर बंड टूकी चेन थिरी डबल क्रोशिय अब देखिए ट्राइंगन पंता हुआ रहा है बंचेन लेना है बंचेन अब देखिए यहां पर डालोंगी मैं शिक्स डबल क्रोशिय अब यहां पर यहां पर तू तुकी चेन और थिरी डबल क्रोश यह बन चेन और यहां पर डालोगी में थिरी डबल क्रोश यह में भाएं देखे हम सिलिप सीच लेते हुए ज्टि नवी जॉयन करोंगे सिंखडी सियु सी जॉयन कर दिया है तवन एक अब सिलिप brightest च्षि लेते हुए हाँ को बढाना इस ताहसे और उसमें दूसरा पलार लगाना है इस तरह से ही ट्राइंगल बन रहा है बन टू और यह थिरी थिरी की चेन और डबल क्रोशिया यहां पर डालना है सिक्स डबल क्रोशिया टू की चेन और थिरी डबल क्रोशिया टोटल हो जाएंगे यह सिक्स डबल क्रोशिया वन चेन और थिरी डबल क्रोशिया देखें इसी तरह से इस रोप को भी कंप्लीट करना है यह थिरी फिर वंचेन लेना आप देखें मैं इसको सिली पिस्टिच लेती हूं जॉइन कर देती हूं जॉइन करना है यहां पर यहां पर जॉइन कर देती है जॉइन कर दिया है अब सिली पिस्टिच लेती हूं आगे बढ़ना इस तरह से इसको धावी को कट कर देना जाए इस तरह से ट्राइंगल बंता हुआ आ रहा है देखे वैसमें दूसरा कर लगाती हूं इसमें दूसरा कर लगाती हूं वाइट कर लगाना है इसमें बन टू थ्री थ्री की चेन और डबल क्रोशिया तू डबल क्रोशिया तू डबल क्रोशिया टू की चेन थ्री डबल क्रोशिया तू और यह थ्री तोटल हो गए है यह सिक्स डबल क्रोशिया देखे और दो दो थो जाइन तू हूं इस तरह मैं ने वोल्लिया ने रोवी कंपलीड कर दिया थे जैना कि च्छ यह प् Allen कर देते हूं तू जोइप यह इस तरह अपसे लिप स्टिच लेते हुए आगे को बढाना है इस तरह से उड़ दिखें अब धागे को यह कट कर देते हैं अब इसमें मैं दूसरा करण लगते हूँ कि वन तो और यह थिरी थिरी की चेन और डबल क्रोशिया वन और एक यह टू कि फेसे टू की चेन बनाना है और थिरी डबल क्रोशिया डालना है देखिए अब मैंने यह ट्राइंगल बना लिया है और देखिए इसके लिए मैंने टोटल फाइब ट्राइंगल बनाए हैं तो देखिए मैंने यह बना लिये डिफ्रेंट कलर के और थिरी और बनाए है इनको मैंने जोड भी दिया है आपस में तोटल यह मैंने फाइब ट्राइंगल बनाए है देखिए इनको आपस में जॉइन कर देती हूँ जोड देती हूँ तो देखिए मैं जोड कि हूँ देखिए बहुत दि सुन्स tutu लग रहे हैं ट्राइंगल अ कलर फुल different color की bowl से मैंने ये बनाए है अब दिखिए मैं इनको join कर देती हूँ जैसे मैंने ये join करे है उसी तरह से मैं इनको दोनों को भी join कर देती हूँ इस तरह से बन टू थिरी और एक ये फूर की चेन और देखिए दोनों ट्राइंगल को लेना है इस तरह से और यहां पर सिंगल क्रोशिया से बुनना है इस तरह से लेए बन टू थी और ये फूर की चेन इस तरह से दोनों को बरावर रखने के बाद यहां पर join करना है सिंगल क्रोशिया से जोड देना है इस तरह से सिंगल क्रोशिया से देखिए वन टू थी और ये फूर की चेन इस तरह से बरावर किया और इसको join कर दिया वन टू थी फूर की चेन इस तरह से जॉइन करना है इस तरह से जॉइन करना है तो कि इस तरह से आ रहा है जुबने के बाद देखिए सीधी तरफ से इस तरह से आए वन टू थ्री फॉर की चेन इस तरह से बुलना है वन टू थ्री फॉर की चेन विखिश में डाल कर यहां पर इस तरह से इसको बुलना है अब यह जोर देती हूं मैं इसमें इस तरह से इसको जॉइन कर देखिए मैंने जॉइन कर दिया है यहां से भी यह जोर गया है अब बन टू थ्री और एक यह फॉर यह जुनने के बाद इस तरह से आया है यह ते इस तरह से आगया है इस तरह से आगया है जूनने के बाद देखिए पर आज आजड़ियों के बड़ संदे हो। कि मैंने इसको जोईन कर दिया है अब देखिए मैं दूसरी साइड भी जोड़ूंगी देखिए मैं इनको जोड़ देती हूं आपस में जोईन कर देती हूं वन टू थिरी और एकी फोर फोर की चेन और इसी तरह से जोड़ना है वन टू थिरी और एकी फोर अब इसमें डाल कर भी जोड़ना है वन टू थिरी और एकी फोर को मैंने यहां पर जोईन कर दिया है देखिए जोईन कर दिया है मैंने यह यां देखिए सीधी तरब से इस तरह से आ गया है कि इस तरह से मैंने यह फाइपी जोड़ दिये हैं देखिए अ सरकल में आ गया है अब देखिए मैं यहां से बनाती हूं अब नीचे को बनाना है तो मैं देखिए बनाती हूँ नीचे को देखिए अब मैं यहां नीचे से इसका गेरा बना देती हूँ कवर का तो इस तरह से बनाना है देखिए वन टू और यह थिरी है थिरी कीचे यह देखिए डबल क्रोशिया यह होगे ट्रोटल थिरी डबल क्रोशिया फिर वन चे थिरी डबल क्रोशिया बन चे थिरी डबल क्रोशिया देखिए इसी तरह से थिरी थिरी डबल क्रोशिया बना है टू और यह थिरी क्रोशिया कूर बंगी मुछ़न बना है, हुआ हुआ treatment लदाग मुछदष से लिए यह थी हुआ मुदड़न लिएओ मुछ़न जिए गल करोशिया थोदिए है्षिया मुछ़न टू, थिरी, टू की चेन और फिर से थी डबल क्रोशी यहां पर मैं 6 डबल क्रोशिय डाल रही है, देख, यहां पर मैंने यह 6 डबल क्रोशिय डाले है, फिर बन चेन और 3 डबल क्रोशिय, इसी तरह से पूरी रोब को कम्प्लीट करना है, इसी तरह से यह आगर को बढ़ता जाएगा, यहां पर डालूंगी मैं 6 डबल क्रोशिय, टू, तरी, टू कीचे, यहां पर डालूंगी मैं 6 डबल क्रोशिय, यहां यहां पर भी, यहां पर 6 डालूंगी और यहां पर भी, इधर भी 6 डालूंगी, ने पांचों कॉन पर मैं सिक्स डवल क्रोशिया डालूंगी बन चेन ऑफ यहां पर डालना है थीर डवल क्रोशिया वाकी में नहीं डालूंगी में और यह थिरी वर्ण, टुकी चेन, देखिए हम इसको सिली पिस्टिच लेते हैं जॉइन कर दूँगी, यहां पर जॉइन कर दिया है, देखिए, इस तरह से आये गई है, अम मैंने यह फर्स्ट रो कम्प्लीट कर लिए, देखिए, इस तरह से आये गई है, यह उल्टी तरफ से है और यह सीधी तरफ से है, अब देखिए, हम नीचे को आगे को इसी तरह से बढ़ाते जाएंगे, बुनते हुए, देखिए, अब आगे को मैं डबल क्रोशिया इंक्रीज नहीं करूंगी, नहीं बढ़ाऊंगी, और जो यहां 6 डाले है, यहां पर मैं 3 डबल क्रोशिय डालते हुए, नीचे तक गेरे को बनाना है, फिल्टर के, देखिए, अब यह 6 डबल क्रोशिया आ गए है, अब यहां पर मैं 3 डबल क्रोशिय डालूंगी, 6 नहीं डालूंगी, 3 डबल क्रोशिय ही डालना है, 1, 2, और यह 3, देखिए, 3 डबल क्रोशिय ही डाले है, मैंने बागी जगा भी थिरी थिरी डबल क्रोशिय डाल ले है इस तरह से यह आए बढ़ा देखिए अब यहां पर भी में थिरी डबल क्रोशिय डालूगी यहां पर भी मैंने तरी डबल क्रोशिय डाले है फिर बंचें ऑ तो यहां तक मैंने यह बना लीए अब देखिए मैं यहां से इसका बॉडर बना देती OM कि दिखें में बॉर्डर बनाती हूं कि इस तरह से बनाना है कि बन तू और यह थिरी थिरी की चेन और डबल क्रोशिय यह हो गए चेन को मिलाकर थिरी डबल क्रोशिय थ्री फौर यह यह फाइब और यह शीक्स तेखिए इसमें मैंने यह six डबल खुरोश्य डाल दिये हैं अब फिर दिखीए आगे भी में six डबल क्रोशे डालूंगी टू थिरी फूर फाइब और यह सिक्स देख इस तर ऐसे शिक्स डबल क्रोशे डालते हुए रोको कम्प्लीट करना है वन टू त्री फूर फाइब और यह सिक्स देख इस तरह से आएंगे यह सिक्स डबल क्रोशिया फाइब और एक यह सिक्स देख अब मैंने यह रोबी कम्प्लीट करना है कर दी है बोर्डर बना दिया है नीचे से अब देखे मैं इसको सिली पिस्टिच लेते हैं जॉइन कर देती हूँ यहां पर जॉइन करना है कर देखे मैं इसको अभी जॉइन कर दिया है देखे मैं इसको पीछा को कर देती हूँ धागे को इस तरह से बोर्डर आ गया है है कि इस तरह से बोर्डर हम्मैने कंप्लीट करती है नोके से बोर्डर भीट है कवर से देन गिठेम कि टो पेड़ी आ से इस तरह से आए गाई है कि पप At splits ॉबर है उटिंद साविया इसलोवर को मैं यहां पर लगाओ तो लगाना इस तरह से दिखिए मोती भी लगा दूने यहाँ पर फ्लावर तो फिर मैं यह लगाती हूँ जब कर दो फिर मैं यह लगाती हूँ अब मैंने फ्लॉबर भी लगा दिया है यह मोती भी पीच में अब यह बार्टर फिल्टर कवर प्योरिट कवर कम्पलीट हो गया है देखे अब मैंने यह बार्टर फिल्टर कवर कम्पलीट कर दिया है यह बहुती सुन्दर लग रहा है अगर आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई तो आप इसे लाइक करें, शेर करें और मेरी चैनल को भी आप सब्सक्राइब करें थैंक यू